स्टूडेंट्स, आइए बच्चों, आज हम आपको sanskrit में शब्द रूप को पढ़ाएँगे। आज बच्चों हम आपको बालक का शब्द रूप को पढ़ाएँगे, यानी बालक क्या है, पुल्लिंग शब्द है। अगर आप बालक का शब्द रूप को सीख जाएँगे तो जितने भी पुल्लिंग शब्द हैं, जैसे छात्र, अश्व, आचार्य, खगा, चटका, जनक, सिंह, यानी बच्चों जितने भी पुल्लिंग शब्द हैं सारे शब्द रूप एक ही जैसे होंगे। बच्चों ये शब्द रूप में जो विभक्ति का चिन्ह होता है वो हिंदी ग्रामर का जो कारक होता है वही उसका विभक्ति चिन्ह यहाँ लगता है। जैसे बच्चों लकार यानी हिंदी में काल, उसको हिंदी में काल कहते हैं। sanskrit में मुख्य रूप से पाँच लकार होते हैं। ये पाँच लकार जाने बिना आप कोई भी sanskrit में अनुवाद नहीं कर पाओगे। उसी तरह आपको शब्द रूप भी जानना जरूरी है। अगर आप शब्द रूप को नहीं जानते हो तो फिर आपका sanskrit में अनुवाद करना नहीं हो सकता। यानी ये शब्द रूप में जो कारक का विभक्ति चिन्ह है वो रहता है। तो चलिए हम आपको बालक का शब्द रूप को बताएँगे और इसमें जो विभक्ति चिन्ह होता है उसके बारे में भी हम बताएँगे। विभक्ति प्रथमा, पहले आपको ऊपर में लिख लेना है विभक्ति, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। उसके बाद विभक्ति में आपको लिखना है प्रथमा, द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी, संबोधन। प्रथमा बालका, बालको, बालका। द्वितीया बालकम, बालको, बालकान। तृतीया बालकेन, बालकेभ्यम, बालके। चतुर्थी बालकाय, बालकेभ्यम, बालकेभ्य। पंचमी बालकात्, बालकेभ्यम, बालकेभ्य। षष्ठी बालकस्य, बालकयो, बालकानां। सप्तमी बालके, बालकयो, बालकेषु। संबोधन हे बालक, हे बालकों, हे बालका। अब चलिए आपको हम विभक्ति चिन्ह क्या होता है उसके बारे में बताएँगे।
विभक्ति में देखिए प्रथमा। प्रथमा में क्या होता है? कर्ता कारक। कारक में हिंदी में जो कारक आठ प्रकार के होते हैं, उसमें प्रथमा में कर्ता कारक होता है, जिसका चिन्ह होता है ने। एक वचन में बालका। बालका मतलब होता है बालक ने, यानी एक बालक ने। द्विवचन में देखिए क्या है? बालको। बालको मतलब दो बालकों ने। और बहुवचन में बहुवचन में देखिए बालका, यानी बहुत बालकों ने। अब देखिए द्वितीया। द्वितीया में क्या होता है? कारक चिन्ह। कारक क्या होता है? कर्म कारक। और उसका चिन्ह होता है को। कर्म कारक का चिन्ह होता है को। एक वचन में बालकम। बालकम मतलब बालक को, यानी एक बालक को। द्विवचन में बालको। बालको मतलब दो बालकों को। और बहुवचन में बालकान, यानी बहुत बालकों को। अब नेक्स्ट देखिए विभक्ति में तृतीया। तृतीया विभक्ति में करण कारक होता है और उसका चिन्ह होता है शे के द्वारा। तो एक वचन में देखिए बालकेन। बालकेन मतलब बालक से, यानी एक बालक से। द्विवचन में देखिए बालकाभ्याम। बालकाभ्याम मतलब दो बालकों से। और बहुवचन में देखिए बालकै। बालकै का मतलब होता है बहुत बालकों से। नेक्स्ट देखिए चतुर्थी विभक्ति। चतुर्थी जिसमें कारक होता है संप्रदान कारक और उसका चिन्ह होता है, विभक्ति चिन्ह होता है को और के लिए। तो बच्चों यहाँ द्वितीय कर्म कारक जो है उसका चिन्ह भी को होता है। तो बच्चों आप कैसे समझोगे कि ये द्वितीय विभक्ति है, कर्म कारक है या फिर चतुर्थी संप्रदान कारक में को है? के लिए देख के तो आप समझ लोगे कि ये संप्रदान कारक यानी चतुर्थी विभक्ति का है, लेकिन को को आप कैसे समझोगे? तो बच्चों जहाँ लेने का या देने का बात रहेगा वहाँ पर हो जाएगा संप्रदान कारक का चिन्ह लगेगा को। तो इसका एक वचन में क्या हो जाएगा? बालकाय, यानी बालक को या के लिए। नेक्स्ट देखिए द्विवचन में बालकाभ्याम। यहाँ पर जैसे तृतीया में भी द्विवचन में था बालकाभ्याम, उसी तरह चतुर्थी विभक्ति में भी होगा बालकाभ्याम और हिंदी में इसका अर्थ हो जाएगा दो बालकों को अथवा के लिए। और बहुवचन में होगा बालकेभ्य। बालकेभ्य मतलब हिंदी में हो जाएगा बहुत बालकों को या के लिए।
अब बच्चों नेक्स्ट देखिए पंचमी। पंचमी में अपादान कारक होता है और चिन्ह होता है से, यानी अलग होने के अर्थ में। एक वचन में बालकात, बालकात मतलब बालक से, एक बालक से। नेक्स्ट है बालकाभ्याम। इसमें भी बालकाभ्याम जैसे तृतीया और चतुर्थी में बालकाभ्याम, तो इसमें पंचमी में भी होगा अपादान में बालकाभ्याम, और इसका हिंदी में अर्थ हो जाएगा दो बालकों से। और बहुवचन में हो जाएगा बालकेभ्य, और इसका अर्थ होगा बहुत बालकों से। अब नेक्स्ट देखिए षष्ठी। षष्ठी विभक्ति में होगा संबंध कारक, जिसका चिन्ह होता है का, के, की, रा, रे, री। एक वचन में बालकस्य, बालकस्य मतलब बालक का, एक बालक का। द्विवचन में बालकयो, इसका मतलब होता है दो बालकों का। और बहुवचन में बालका नाम, यानी बहुत बालकों का। नेक्स्ट देखिए सप्तमी। विभक्ति है सप्तमी और कारक है अधिकरण कारक, जिसका चिन्ह है मे पर। एक वचन में देखिए बालके, बालके मतलब बालक में पर, यानी एक बालक में पर। द्विवचन में बालकयो, यानी दो बालकों में पर। और बहुवचन में होगा बालकेशु, बालकेशु मतलब बहुत बालकों में पर। और लास्ट में है संबोधन हे, जिसका चिन्ह होता है हे, और इस प्रकार का चिन्ह दिया जाता है। हे बालकों, एक वचन में हे बालक, हे एक बालक, हे बालकों, हे दो बालकों, दो बालकों, और हे बालक का मतलब हे बहुत से बालकों। तो बच्चों, अगर आपको ये बालक का शब्द रूप समझ में आया तो मेरा वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट करके बताइए कि ये बालक का शब्द रूप आपको समझ में आया कि नहीं। और अगर आपने अभी तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब कर दीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much. Bye bye.